1857 में एक रांती हुई थी जिसने पूरे भारत को हिला कर रख दिया था जो ब्रिटिश गौर्मेंट है यहाँ पर जो कम्पनी का शासन चल रहा था भारत में उसको उन्होंने हिला कर रख दिया था भारत के कई सारे इलाकों से ब्रिटिश जो शासन है वो पूरी तरह समाप् इसके बाद जो हमारे कुछ कमिया है उनके कारण से जो संतावन का विद्रो है धिरे-धिरे खतम होने लग गया कई इलाकों पर ब्रिटिश दुवारा कप्जा करने लग गये और धिरे-धिरे जो प्रभाव था वो खतम हो गया अठरोज संतावन के बाद ब्रिटिश ने काफी सारी चीज़े सीखी उन्होंने जो अपनी गलतियां है उसको सुधारने का प्रयास किया तो हम पढ़ेंगे आज कि संतावन के बाद क्या-क्या स्टेप्स लिये गये थे ब्रिटिश के द्वारा ताकि एक दूसरा और्गनाइजड जो रिवोल्ट है वो भारत में न हो पाए मेली हम संतावन के जो कॉंसिक्वेंसिज हैं हम उनको डिसकस करेंगे ब्रिटिश गोर्मन्ट ने अपनी पॉलिटिक्स में अपने प्रशासन में उनके जो पॉलिशीज है चाहे वो धार्मिक पॉलिशीज हो समाजिक पॉलिशीज हो उनमें और कई सारे अलग-अलग डोमेन हैं वहाँ पर बदलाव किये हम उन सब के बारे में पढ़ेंगे आपके UPSC और इसके अलावा State PCS के जो गजाम है दोनों के लिए relevant रहेंगे, पढ़ते जाएगा और notes बनाते जाएगा Spectrum का जो किताब है, चेप्टर जो आपका Modern India का है, संतावन का, उसके पीछे की समरी मैं आपको यहाँ पर दे रहा हूँ एकजाम के पहले यह समरी आपको रिवायस करके जानी है, चलो शुरू करते हैं तो संतावन का जो revolt था, क्रांती थी, उसके पीछे के जो कारक हैं, economic भी थे, political भी थे, परशासनिक, social, religious and military भी आपका जो कारण एक था economic में क्या कारण था, government, British सरकार, tax बहुँ ज़्यादा ले रही थी, हमारे जो जोतेदार हैं, किसान हैं, उन पर tax काफे ज़्यादा लग रहा था अगर tax नहीं पे कर पाते हैं, तो आपके आपके जमीन से बेदखल कर दिया आता था, evict कर दिया जाता था जमीनदार अगर tax टाइम पर नहीं पे कर पा रहा है, तो उसकी जमीनदारी निलाम कर दिया रही थी इसी तरह से, उस समय का जो अवद है, अवद का जो एरिया था, वहाँ पर काफे सारे जो जमीनदार हैं, उनकी जमीनदारी को निलाम कर दिया गया था tariff policy, मतलब कि export import policy, British one way free trade policy implement कर रहे थे, क्या कर रहे थे, one way free trade, ये क्या होता है सर, भारत से जो माल European market में जा रहा है, उस पर tax काफी ज्यादा लग रहा था, मतलब export duty काफी ज्यादा लग रही थी मगर जो माल भारत में आ रहा था, ब्रिटेन से बनके, उस पर tax zero लग रहा था, मतलब उस पर कोई tax नहीं लगा रहा था, इसी कारण से, ब्रिटेन के जो import थे इंडिया में, काफी सस्ते पौड रहे थे, ब्रिटेन का जो माल है, हमारे भारत में लाकर भर दिया गया इससे क्या हुआ, जो traditional handicraft है, हमारे जो कार खाने है, वो सब loss में चले गए, धिरे धिरे नस्ट हो गए, तो हमारे यहाँ, de-industrialization देखने को मिला, पूरा योरोप और दोगी करन फेस कर रहा था, वहाँ पर industries ग्रो कर रही थी, हमारे यहाँ, industry decline कर रहा था, हमारे यहाँ, ज उसको replace करके नए कार खाने नहीं लगाए, जो यहाँ कर पीजेंट है, artisan है, छोटे जमिंदार है, नस्ट हो गए सब, political कारण क्या है, जो British थे, वो यहाँ पर हमेशा महमानों की तरह रहे, इसको अपने एक घर कर रूप में नहीं देखा, इसको हम कहते है, absentee sovereigntyism, मतलब कि एक तरह से हमारे मालिक बन करके हम पर उन्होंने राज किया, बाहर जो रहते थे वो सब, British का जो foreign एक character था, कि वो विदेशी है, फिरंगी है, ये एक हमारे अंदर जो एक अशंतोष की भावना है, वो पैदा करती रही, जो 1857 में, निकली करांती के रूप में, प्रसासनिक जो प्रसासन है, जो छोटा लेवल का, जो करमचारी है, British सरकार का, वो बहुत ही जादा घूस में लिपत था, करप्शन में लिपत था, सिधा परवाव पड़ा हमारी आम जनता पर, जनता का जो सबसादा इंट्रेक्शन होता है, वो होता है, लोकल, लो प्रसासन से, जो हो दूसरा, धार्मिक और समाजिक कारण भी थे, British जो थे, उन्होंने समाजिक सुधार को काफी जोर दिया, उनका कहाना ये था, कि इन लोगों को सिवलाइस्ड बनाना हमारा काम है, जो British के जो इसाई मिशनरी थे, वो भारत में आये, उन्होंने कन्वर्ट करना शुरू किया तो एक जो अविश्वास का भाव है हमारे अंदर, वो पैदा हुआ, Britishers के परती, और वो सब आकर के निकला संतावन की क्रांती में, आगे, मिलिटरी के तुक आउज़े अब को पता ही है, अपने छोटे हैं पढ़ा था, वो कार्तूस वाला समस्या था, प्लस जो हमारे कोई बाहर काम करने जाते थे, बाहर जब पोस्टिंग होती थी, तो उनको विदेशी भाता देने से मना कर दिया, जैसे कि उनको अगर पोस्टिंग कर दी गई सिंध में, ध्या सुनना, उस समय का भारत आज के भारत से अलग था, वहाँ पर भारत का कोई concept ही नहीं था, उस सिंध को वह लोग विदेश मानते थे, तो कहते थे कि हम सिंध में काम करने चाह रहे हैं तो हमको विदेशी भाता दो, बिटिस कहते थे कि नई है तो भारत का पार्ठे हम भाता क्यों दे तो उन्होंने भाता नहीं दिया, अशन्तोश्की भावना थी, कही सारे कारण थे, तो ये मेन कारण है संतावन के रिवोल्ट का अब करांती हो गई करांती आगे बढ़ी करांती खतम हो गई consequence क्या हुआ हमारे आज का topic का मेन ये है ध्यां सुनना प्रशासन में क्या बदलाव किये प्रशासन में British Parliament ने एक कानून पास किया ये जो कानून था ना वो ब्रिटेन के पार्लियामेंट में पास किया गया था इसके जरीये जो पावर है भारत को गवर्न करने का वो ब्रिटिश इस्ट इंडिया कंपनी से लेकर के Crown के हाथ में दे दिया गया मतलब कि अब ब्रिटेन के Crown के हाथ में मतलब कि वहां का महरानी के हाथ में सत्ता चले गई और महरानी के जगह पर वहां का पार्लियामेंट है वहां के जो सरकार है वो गवर्न करेगी इंडिया को मतलब कि जो पावर था वो Secretary of State के हाथ में चला ग ब्रिटेन का जो मंत्री मंडल था वहां का जो मंत्री मंडल है न उसमे एक मंतरी का नाम था Secretary of State Secretary of State of India इस व्यक्ति को जिम्मेदारी दी गई कि तुम भारत का जो परसासन है वो समालो मालो कि कल होकर के भारत कोई कॉलिनी एक्वाइर करता है पकिस्तान मालो तो हम लोग अपने यहाँ एक बना सकते हैं Department कि Minister of Pakistan Affairs समझरे बात तो भारत का Minister of Pakistan Affairs Minister of Nepal Affairs इस तरह से मैं एक्जांपल दे रहा हूँ हम लोग का कोई वैसा वो नहीं है इंटेंशन नहीं है भारत एक सांत्री पिज़ेदेश है हम लोग ने कभी किसे पर आकर्मन नहीं किया है कभी किसे पर ऐसा नहीं किया है किलर बात तो अल्टिमेट पावर जो भारत के ऊपर है वो चला गया ब्रिटेन का जो सत्ता है वहां का एक्जेक्यूटिव वहां का पार्लेमेंट उसके ऊपर उसके पास आर्मी में क्या बदलाव किये गए हमने देखा कि भारत की जो आर्मी थी उस समय जो ब्रिटेश आर्मी थी उस समय बैंगॉल के जो सिपाई हैं वो धेर सारे थे अवद के सिपोई हैं वो धेर सारे थे अब उस समय यूरोपियन काफी कम थे आर्मी में अब किया गया कि यूरोपियन का संख्या बढ़ाया गया बैंगॉल आर्मी में दो पर एक होगा ब्रिटिश, मदरास और बंबे आर्मी में पांच पर दो होगा क्यों सर, मदरास और बंबे में क्यों कम होगा? क्योंकि वो इलाके शांत थे, वो इलाके relatively शांत थे करांती के दोरान मेन जो आपका रिवोल्ट हुआ था, वो नौर्थ इंडिया में हुआ था, अवद वाले जो रीजन है न, उस तरफ हुआ था और बंगॉल की आर्मी उस तरफ हुआ था जो ब्रिटिश का मोनोपॉली है, वो इंशोर किया गया जो बड़े मतलब की important जगह है, जो geographically important location है, department है उनमें Britishers को, Europeans को एपॉइंट किया गया सेना में अगर कोई भारत का सिपोई है, तो वो सुविदार का पद के उपर नहीं पहुंच सकता था चाहे आप कितने भी talented हो, आप कितने भी साल काम कर लें जो officer rank है, उसमर केवल British, केवल European ही allowed थे ताकि प्रशासन में केवल European रहें, भारत के जो लोग हैं, उनको उचापद नहीं दिया जाता था जो recruitment policy है, मतलब की सेना में, खास करके सिख को, गुर्खा को और पठान को वरेता दी जाती थी क्योंकि सिख गुर्खा ने help करी थी British को, संतावन की करांती को दबाने में आगे, जो caste और communal companies हैं, वो company मतलब की सेना में जो दल होते हैं, वो तो caste के अधार पर, community के अधार पर जो ये दल है, वो बनाए गए थे ताकि, दो जो दल अलग-अलग हैं, वो एक साथ ना आ पाएं, दोनों में एक दूसरे के परती विरोध पैदा किया जाता था, मालो कि एक company ने revolt किया, तो दूसरी company उत पर गोली मारने के लिए तयार रहेगी, अगर प्रेम हो जाएगा, अगर एकता आ जाएगी, तो दोनों खड़े हो जाएंगे ना करांती के लिए, तो इस सब देखा गया था, आम जीवन से सैनेकों को अलग रखा गया, ताकि जो राष्ट्रियता क किन पर गोली चलाई, भारतियों पर गोली चलाई, कैसे चला पाए, क्योंकि उनमें जो राष्ट्रियता का sense है, वो डवलप नहीं होने दिया गया, आप अगर भारतियों को गोली मार रहे हैं, भारतियों होने के पावजूर, तो कोई कारन होगा ना आपके मन में, प्रेम किसी आना कर सकती है, नहीं नहीं कर सकती, उनमें राष्ट्रियता के भावना है, उनको पता है कि ये हमारे भारत के लोग, अपनी लोग हैं, इनहीं के लिए हम लड़ते हैं दुसरे देशों से, ठीक है, तो ये चेंज किया गया आर्मी में, जो पबलिक सर्विस था, उसमे 19 साल कर दिया था, लिटन ने, 1878 में, इसके बाद जो एक्जाम होता था, वो लंदन में होता था, अंग्रेजी भाषा में होता था, और इसमें ग्रीक और लैटिन जैसे जो विशाय है न, वो आते थे, अब भारत के लोगों को ग्रीक लैटिन से क्या मतलब, फिर भी हमारे कई सारो लोगों ने पढ़कर के एक्जाम पास किया था, ठीके न, मगर काफे कम संख्या थी, बिटिश की तुलना में, जो रजवाले थे, उनसे सम्मंधों को उनने सुधारा, रजवालों ने क्यों पर्टिसेपेट किया था क्रांती में, क्योंकि उनके जहांसी किरानी हो रजवालों को यह कहा गया, कि अब हम आपकी राजि को एनेक्स नहीं करेंगे, नहीं हथी आएंगे, आपके राज्य का गिटिरिटृ होगा, वो उसको उसको अब लुग ही नहीं करेंगे, मगर महराणी ने 1876 में कैसर अहिन्द की उपाधी ले ली, मतलव कि महराणी परमाउंटेसी है, वो apply कर दिया गया, मतलब कि ये तुम्हारा राज्य है, तुम इसके राजा हो, मगर महरानी तुम्हारे उपर होगी, समझ गए ना, ये राज्य हुआ, ये राज्य हुआ, ये राज्य हुआ, इसका राज्य हुआ, इसका राज्य हुआ, इसका राज्य हु ये इनके भी उपर होगी इसको हम कहते हैं पेरामाउंटेसी ये जो पेरामाउंटेसी है वो 1947 में लैप्स हो गया था खतम हो गया था इसी पेरामाउंटेसी के लैप्स होने के बाद रजवालों ने कहा कि अब हम दुआरा सोतंत्र होंगे हैदराबाद, तरावनकोर, जुनागर ये सभी राज यही सपना देख रहे था जमो कश्मीर, हरी सिंग कि हम लोग अब सोतंत्र होंगे क्योंकि महराणी का पेरामाउंटेसी खतम हो रहा है हमारे उपर महराणी नहीं रहेगी उन्होंने कहा कि जो इंटर्नल अफेर है, उसमें हम इंटर्फेर कर सकते हैं क्योंकि हम महराणी हैं और तुम्हराजा के हम ऊपर हैं तो ये मेंड चेंजेस किये गए थे परशासिनिक पॉलिसी में फूट डालो राज करो, इसका तो पालन किया ही गया था जो पढ़े लिखे भारतिये थे उससे दुश्मनी रखे गए क्योंकि पता था कि क्रांती केवल पढ़े लिखे लोग ही ला पाते हैं, वही लोगों को जागर कर पाते हैं जमिंदार को उन्होंने अपना एलाई बना लिया जमिंदार को बोला कि तुम अराम से तुमको जो फोशन करना है जनता का तुम करो, तुमको हम सुरक्षा देंगे जो समाजिक सुधार कर रहे थे पहले ब्रिटिश, सब छोड़ दिया बोला कि तुम्हारे लिए हम कर रहे थे से ज्यादा सूपीरियर हैं, ज्यादा बेतर हैं, ये कॉंपलेक्स आज भी हमारे अंदर है, जो हीन्ता ग्रंथी है, वो आज भी हमारे अंदर है, कि हम किसी विदेशिय को देखते हैं, जो गोरा है, तो उसको हम अपने सच्छा समझते हैं, मगर जो अफ्रीकन है, कोई काला ह तो उसको हम लोग अपने से खराब समझते हैं, नीचा समझते हैं, यह जो color के अधार पर जो आ गया है, racism, यह British की ही देन है हमारे अंदर, ठीक है, तो यह आपने पढ़ा consequence, aftermath, किसका, 5857 क्रांती का, अब मैं आपको एक सवाल दे रहा हूँ, आप इस question को लिखिये, यह question का है, 250 words में, और 15 marks का आपका यह question रहेगा, यह question जो है, वो आपके GS1 का जो topic है, उसको cover करेगा, UPSC, mains का, अगर आप देते हैं, exam BPSC का, UPSC का, तब भी यह question आपको करना है, क्योंकि उनमें भी questions ऐसे ही पूछे जाते हैं, अब नय सेलबास के हिसाब से, ठीक है दोस्तों, त वीडियो कैसा लगा, आप बताईएगा, हम रहे उतने अपने गले वीडियो में, थैंक्स वर वाचिंग, टेक केर, जय हैं